तो एक बार से फिर आप लोगों का विहान क्लासेज में स्वागत हैं मैं विनोशर आप लोगों को पार्ट आफ इस पीज पढ़ा रहा हूं और उसमें मैंने आपको नाउन के बारे में चर्चा कर रहा हूं मैं और वहाँ पर मैंने आपको पार्ट आफ इस पीज क्या होता है पार्ट आफ इस पीज के पार्ट कितने होते हैं उसके बारे में फर्स्ट वीडियो में चर्चा हो गई है ठीक आज हम लोग नाउन के बारे में चर्चा करेंगे कल नाउन के definition भी हो गई थी नाउन के five parts होते हैं उसके बारे में चर्चा हुई प्रापर नाउन के अंतरगत क्या क्या आता है उसके बारे में भी यहाँ पर चर्चा हो चुकी है ठीक तो आज नाउन का ही second part है आपका common noun मतलब जातिवाचक संग्या क्या है common noun है जातिवाचक संग्या तो common noun के definition जैसा कि आप देख रहे हैं लिखी हुई है क्या common noun is the क्या है a common noun is the name of ठीक क्या है a common noun is the common name of class of person place or thing कहने का क्या मतलब है कि a common noun मतलब जो जातिवाचक संग्या है क्या है common name है common ने मतलब समान common में से क्या है यहाँ समान नाम हो सबका मतलब कोई एक ऐसा word आएगा जो सभी के लिए यूज किया जाएगा उस पुरे वर्ग के लिए पुरे class के लिए यूज किया जाएगा आफ आफ class आफ person किसका है मतलब व्यक्तियों के वर्ग का अस्थान के लिए common होगा और think के लिए वो word क्या होगा common होगा तो उसके लिए क्या है common noun उसे कहा जाता है देखे जैसे यहाँ पर सीधे सीधे आप क्या करेंगे common का अर्थ क्या समझेंगे वो आप समझ जाएंगे तो एक बार में आपको समझ में आएगा देखे common का अर्थ होगा क्या common का क्या अर्थ होगा जो क्या है जो सब में सामील हो क्या मतलब हो सकता है कहने का यह मतलब है कि कोई एक अइसा वरड आएगा एक अइसा वरड जैसे यहाँ पर आएगा तो वो केवल और केवल क्या करेगा विसेश पर्टिकुलर प्लेस पर्सन या ठिंग के लिए यूजे नहीं किया जाएंगा वहां पर हम लोग क्या करते थे प्रापर्नाउन में क्या बात होती थी कि वहां पर पार्टीकुलर क्या होता था पॉर्टीकुलर पर्संद्ञ और ठिंकी होती थी जैसे राम बोल दिया गया तो किसी पार्टिकुलर परसन का नेम हो गया गीता बोला गया तो वो किसी पार्टिकुलर गर्ल याउमेन का नाम हुआ ठीक जैसे चेर बोल दिया गया तो क्या है वह बताओ किसी particular क्या बोलते हैं वस्तु का नाम हो गया तो यहां पर तो यहां पर क्या है particular का प्रयोग ना करके विश्येस का प्रयोग ना करके जो सभमें शामिल हो ऐसे सब्द यहां पर आते हैं ऐसे सब्द यहां पर आते हैं तो इसी लिए इसी अनुसार इसके डिफिनिशन यह आपको बनी है कि a common noun is the common a common noun is the common name of a class of person, place or thing बास समझ में आ रही है कहने का मतलब यह है कि common noun क्या है एक ऐसा common नाम है जो किसी भी क्या है व्यक्तियों का वर्ग हो सकता है अस्थान हो सकता है और thing हो सकता है वो नाम सभी के लिए common होगा अब बास समझ में आई तो यहाँ पर common कार्थिय ही होता है जो सब में हो अब हम आपको दो चार है डिफिनिशन एक्जामपल देकर समझाते हैं तो हो सकता है कि आप लोगों को समझ में अधिक आए फिर उसके बाद आगे चर्चा करते हैं ठीक देखे यहाँ पर जैसे बोल आप समझेगा प्रापर नाउं रमेज क्या है प्रापर नाउं बट अब डॉक्तर इज़र कामन नाउं आप यहाँ पर समझ यह आप लोग ठीक अब यहाँ पर समझ यह रमेज क्या है प्रापर नाउं है रमेज क्या है प्रापर नाउं है बट डॉक्टर इज कामन नाउं इसको समझने का प्रयास कीजिएगा रमेश क्या है प्रॉपर नाउन है कहने का मतलब क्या है कि रमेश एक पार्टिकुलर पर्सन है एक पार्टिकुलर व्यक्ति है ठीक जबकि डॉक्टर क्या है common noun है मतलब doctor वो किसी के लिए भी आ सकता है ठीक चाहे रमेश डाक्टर हो उसके लिए भी आएगा इडाक्टर सब्द चाहे दिनेश हो उसके लिए भी डाक्टर सब्द आएगा चाहे महेश हो ठीक उसके लिए भी डाक्टर सब्द आएगा कहने का मतलब ये है कि कोई भी डाक है डाक्टर का क्लास है जितने भी डाक्टर हैं उनका वर्ग है उन सब के लिए ये डाक्टर सब्द यूज किया जाएगा बास समझ में आ रही है तो यह डाक्टर आपका क्या हो गया यही डाक्टर आपका common noun है यही चीज़ मैं भी आपको बता रहा था कि यदि क्या हो जाए कि कोई एक ऐसा सब्द आएगा जो अपने पूरे वर्ग को इंडिकेटर करेगा ठीक तो यह वही सब्द है डॉक्टर ऐसे बहुत सारे सब्द हो सकते हैं केवल कॉम नौन केवल एक भी सब्द नहीं है की डॉक्टर बोल दिये तो काउमा नाउन हो सक्के हो गया गःल भी हो सकता है जैसे यहां पर भी देख लेते हैं जैसे है रीषा है findael है प्रापर नाउन, गीता इस प्रापर नाउन, गीता क्या है, प्रापर नाउन है, बट, लेकिन, लेकिन, गर्ल इस अब समझेगा, क्या है, रीता इस प्रापर नाउन, मतलब गीता क्या है गीता क्या है गीता प्रॉपर नाउन है मतलब ब्यक्तिवाचक संग्या है स्वारी रीता क्या है प्रॉपर नाउन ब्यक्तिवाचक संग्या है लेकिन ये जो गर्ल सब्द आया है ये क्या है कॉमन नाउन है ये क्या है common noun है बास समझने का प्रयाज कीजिए तू जब girl सब्द यूच किया जाता है जब girl word यूच किया जाएगा तो वो केवल और केवल रीता के लिए थोड़ी आएगा वो केवल और केवल रीता के लिए थोड़ी आएगा, जितनी भी girls है चाहे वो है न तो कुल मिलाकर यह जो गर्ल है तो जितनी भी गर्ल्स है उनकी जो कटेगरी है उसको यह बताएगा गर्ल्स बास समझ में आ रही है तो यह भी क्या है यहां से common noun है यह क्या है common noun है बास समझ में आ ही है चलिए जैसे अभी यहीं पर बोल दिया जाए क्या कि टॉमी इस आप प्रापर नाउन बट टॉमी इस आप प्रापर नाउन बट डॉग इस अ क्या है का मंन नांत बास समझेगा अब अगर टॉमी बोला जाता क्या प्रापर नाउन हो गया वह क्या है इसी पर डेफिनिशन में आपको क्या बोला गया है पार्टी कुलर ने माना चाहिए विसेश किसी के लिए ठीक तो वो क्या हो जाएगा वह प्रापर नाउन तो अगर कुत्ते का नाम रखा गया है तो वह प्रापर नाउन है बास समझ में आ रही है और यदि उसके लिए एक कुत्ते का तो वह क्या होगा वह प्रापर नाउन होगा लेकिन जो एक वर्ड यूज किया जाएगा डॉग वह सब के लिए आएगा चाहे टॉमी हो सेरू हो बाबी हो कोई भी हो उसके लिए क्या आएगा डॉग सब्द आएगा ही आएगा तो वह जितने भी चाहे वह गली के कुत्ते हो चौराहे के कुत्ते हो सभी के लिए क्या आएगा डॉग आएगा तो यह क्या है डॉग के पूरे वर्ग को इंडिकेट करेगा उसको दिखाएगा बास समझ में आ रही है तो टॉमी क्या है प्रापर नाउन है और डॉग क्या हो जाएगा कॉमन नाउन हो is a common noun बास समझ में आ रही है इंडिया क्या है एक विशेश देश का नाम है पार्टिकुलर कंट्री का नाम है लेकिन जब कंट्री बोल दिया जाएगा तो वह जितने भी देश हैं वह सब को इंडिकेट करेगा बास समझ में आ रही है जैसे अभी बोल दिया जाए उत्तर प्रदेश क्या है प्रापर नाउन है इतनी बास समझ में आई जैसे अभी बोल दिया प्रियाग राज तो क्या हो जाएगा प्रियाग राज इस प्रापर नाउन बास समझ में आई मतलब प्रियाग राज इस पेसल क्या किया गया किसी एक सिटी का नेम ले लिया गया किसी डिश्टिक का नाम ले लिया गया तो वह क्या हो जाएगा वह आपका प्रापर नाउन हो गया और जो उसके लिए सब के लिए common word यूज किया जाता है जैसे अभी बोल दिया जाए प्रताबगण प्रयागराज फैजाबाद है ना कौशामबी इस तरीके से कानपूर लखनव ये सब जब बोला जाएगा तो वो क्या है proper noun है वो क्या है proper noun लेकिन सब के लिए एक word ज क्या है जो भी सहर का नाव उसमें ले सकते हैं तो city क्या हो गया आपका common noun मतलब सब के लिए यूज किया गया क्या city या district भी बोल सकते हैं जिला वो भी क्या है common noun की अंतरगत आएगा तो यह बात समझ में आई होगी आपको तो जैसा कि definition से ही लग रहा है कि वो क्या है कि person के क्लास यहां क्लास मतलब का अच्छा नहीं होगा वर्ग की बात की जा रही है मतलब उसके पूरे वर्ग को दिखाएगा किसके place को भी और thing के भी अब इतनी बात समझ में आ गई होगी ठीक तो इसको क्या करें इरेज कर दें इतना समझ में आया होगा तो कुल मिला कर आपको यहीं से समझना ज्यादा जरूरी था यह चीज अगर आपको समझ में आई है तो आपको common noun समझने में कोई problem नहीं आएगी ठीक चलिए तो इरेज कर दें कि इसके बारे में और देखते हैं इसको आप लोग बिल्कुल अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे बिल्कुल बेसिक तरीका है यह ठीक नए तो competition exam के लिए यह सब चीजे नहीं बताई जाते हैं केवल और केवल noun का यूज कहा होता है किस तरीके से यूज किया जाता है केवल उसी की चर्चा कर ली जाती है फिक वहां पर आपको केवल और केवल इतना बता दिया जाएगा कि common noun इसे कहते हैं और क्या चीजे आती है common noun में क्या नहीं आती है वहां कोई मतलब नहीं होता है क्योंकि अगर आप competition exam के लिए जा रहे हैं तो इतना तो वहां बड़ी बड़ी coaching जो है coaching संसथान जो है तो व वहां पर तो यही समझा जाएगा कि अगर आप competition exam के लिए आये हैं तो निश्चित तोर पर आप intermediate qualify करके आये हैं ठीक या graduate होकर आये हैं तो इतना तो पता होना चाहिए कि common noun और noun और प्रपर noun यह सब होता क्या है ठीक इतना मान कर वहां पर आपको पढ़ाया जाता है ठीक तो यहां पर बिल्कुल basic तरीके से आपको शुरू किया गया है ठीक अब देखते हैं common noun के अंतरगत आता क्या क्या है उसको आप लोग पहचानने में आसानी हो जाएगी ठीक पहचानने में क्या आसानी होगी उसको देखे सबसे पहले तो है क्या name of profession नेम आफर क्या है प्रोफेशन नेम आफर क्या है प्रोफेशन प्रोफेशन मतलब जा समझ रहे हैं ब्यवशाय मतलब प्रोफेशन से ब्यवशायों के नाम अब ब्यवशाय क्या है जैसे क्या हो गया बार बार हो गया वासरमायन हो गया है ना धोबी ठीक ऐसे ही डाक्टर हो गया लायर हो गया वकील यह सब क्या है इसी के अंतरगत आएंगे मतलब जितने पद है ठीक फिर उसके बाद क्या आता है आपका इसमें नेम आफ फ्रूट क्या है नेम आफ फ्रूट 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 के नाम यह से इपल बनाना है ना इपल बनाना मैंगो ओरेंज कि अतरब से फ्रूट फ्रूट्स घ्रेग उसके बाद क्या हो इन नेम आफ बढ़ी है नेम आफ नीम आफ और burgers यह आ जाएगा नेम आफ वेजी टेबल से ठीक फिर उसके बाद है नेम आफ एनिमाल से नेम आफ एनिमाल से एंड और क्या होगा और क्या होगा दियर बेबी मतलब उनके बच्चे भी दियर बेबी उनके बच्चे भी आएंगे ठीक अब ऐसा थोड़ी है कि अगर पपी बोला जा रहा है मतलब कुत्ते के बच्चे को पिल्ले को क्या बोला जाता है पपी बोला जाता है तो अगर बोला जा रहा है तो वो क्या है वो केवल और केवल एक विसेश कुत्ते के लिए थोड़ी आता है वो चाहे जो भी कुत्ते का बच्चा हो सब के लिए वही वर्ड यूज किया जाएगा बास समझ में आ रही है ठीक फिर उसके बाद क्या है नेमा बर्ड ये चीजे मैं आपको यहां इसलिए बता रहा हूं नेमा बर्ड यहां से आपको सबस्यादा प्रॉब और छाट ये ठीक तब प्राबलम हो जाती है यूज क्यरी यह कॉमन नाउन में उसको रखे तो यहां पर यह चीज बिल्कुल घ्लियर हो जानी चाहिए आपको अभी बता रहे हैं कैसे यह सब चीजें हो रही हैं फिर उसके बाद नेम आफ इंसेट्स नेम आफ इंसेट्स ठीक फिर उसके बाद क्या एगा नेम आफ नेम आफ इस एंड नेम आफ इस एंड अधर वाटर एनिमल एंड अधर क्या एंगे वाटर अधर वाटर एनिमल से नेम आएंगे ठीक यह हो गया अब इसके बाद यहां पर लिख देते हैं ह नंबर है आपका नेम आफ इस ए प्लेसेज में कैसे जैसे आपका हो जाएं क्या इस्पूल जू पार्क चर्च यह सब ना सब कॉमन ना उनके अंतर गताएंगे फिर उसके बाद आई में आपका हो जाएगा नेमाफ थिंस क्या है नेमाफ थिंक्स मतलब वस्तों के नाम क्या है वस्तों के नाम यहाँ पर आजाएगा ठीक तो इतनी चीजी यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है तो देखिये अब मतलब व्यवसाई का नाम जब आएगा यहाँ पर तो वो किसके लिए आएगा मताइए में किसके लिए आएगा is देखिए आपका यहाँ पर टीचर आभी बताया फार्मर बारबर और क्या है कोबलर है ना लायर जैज सभी चीज़े आ जाएंगे मतलब जितने भी यहां पर पद हैं वो भी आ जाएंगे फिक जिलाज कारी मतलब डियाम सभी के लिए यहां पर वो कॉमन होगा इतनी बात समझ में आ रही है मतलब जितने भी पद होंगे प्रधान मंत्री प्राइम मिनिस्टर है ना सीम चेफ मिनिस्टर होम मिनिस्टर सभी का लेकिन अगर आपसे बोल दिया जाए माननी नरेंद्र मोधी तब क्या करेंगे यदि आ प्रधान मंत्री बोल दिया जाए तो वो केवल और केवल मोधी जी को ही इंडिकेट नहीं करता है बलकि किसको इंडिकेट करता है पूरे जितने भी प्रधान मंत्री है सब के लिए वो सब्द यूज किया जाता है चाहे वो इंगलेंड के प्रधान मंत्री हो चाहे पाकिस् इतनी भी पोश्ट हैं पद हैं उसके लिए भी यहां पर यूज किया जाएगा प्रुफेशंस के अंतरगत अब बास समझ में आ गई होगी चलिए फिर नेमाफ फ्रूट्स जितने भी फलों के नाम है इपल ग्रैप्स ठीक पाइनिपल बनाना गौबा जितने भी आएंगे क्या है नेमौाफ फ्रूट्स मतलब सब्बों के नाम अब वहांपर सब्बों के नंव आपके आपके क्या लड़ी चिंगर गार्टेर सब चीजह उसलमाफ पर और आले थिक तो मलेल का को कि फ्रूल के नेम भी और चीर बेवी मतलब कहने का है कि जानवरों के नाम अब देखिए जैसे यहां पर अभी डॉक की बात Q करें यह से घोड़ा है तो गोड़ा किसके लिए यूच किया जाएगा घोड़ा जब बोला जाता है तो वहाँ पर किसी एक जन्त ऐसा नहीं है कि उसका नाम घोड़ा हो ठीक जब घोड़ा बोला जाता है होर्स बोला जाता है तो जितने भी होर्स है है उनसे सब की तरफ ओ इंडिकेड करता है बास समझ में आ रही है हाँ लेकिन अगर घोड़े का नाम बोल दिया जाता तो तो प्रापर नाउन हो जाता जैसे चेतक बोल दिया जाता आपको पता है महराणा प्रताप के घोड़े का नाम चेतक था ठीक तो यदि आपसे चेतक बोल दिया जाता तब तो वह प्रापर हार्स ही यूज़ किया जाएगा और चाहे चेता को हो उसके लिए भी हार्स ही यूज़ किया जाएगा ठीक तो यहां पर हार्स क्या होगा common noun के अंदर गद आएगा तो ऐसे ही जितने भी animals आएंगे वो क्या होगा सब के लिए common होगा ठीक और dear babies उनके बच्चे भी जैसे कुट्टे के बच्चे को क्या कहते हैं पप्पी बोलते हैं तो अब एक कुट्टे के बच्चे के पप्पी थोड़ी बोलते हैं जितने भी कुट्टे के बच्चे होंगे सब को पप्पी बोला जाएगा बास समझ में आ रही है तो वो भी क्या है पप्पी का बच्चा है ना तो ऐसे ही यहाँ पर सबके लिए यूज किया जाएगा ठीक चलिए फिर आगे नेमाफ बड चिडियों के नाम भी इसे क्रोब पेरेट पिकाउग और सबके लिए क्या है यह सब्सक्राइक क्या है क्या है नेमाफ इंसक्स में सभी किड़े मकोडों के नाम आएंगे जैसे आयंट, बी, मास्किटो है ना इस तरीके से सभी यहाँ पर यूज किये जाएंगे तो अभी किसमें आएंगे नेमाफ इस मशलियों के नाम आप जानते हैं जैसे क्या है सार्क है, इस्टार्फिस है, डॉल्फिन है तो यह जो नेमा आएंगे क्या होंगे जैसे और अधर वाटर रेंडिमल्स है जैसे क्या है टटल है क्रेप से हैं है न अब तो पस है यह सब क्या आएंगे यहां पर कॉमन नाउन के अंतरगत ही आएंगे फिर नेम आफ प्लेसेज अस्थानों के नाम अभी बने बताया जैसे पार्क जू है न इसकूल चर्च टेंपल विलेज सिटी तमाम चीजें हैं वो सब इसके अंतरगत आ आज याएगी फिर नेम आफ थिंस वस्त्मोह के नाम जैसे की हैना की मिन्स चावी पेंसेल हैं ना पेंसल भी आ जायेगा कॉपी भी आ जाएगा बुक भी आ जाएगा, है ना, बुक भी आ जाएगा, ऐसे ही, कॉपी है, बेंच, डेस्क, यह सभी चीजें, क्या हैं, नेम आफ ठिंस में सभी चीजें आ जाएगे, तो वो क्या होंगी, बास समझ में आ रही है, वो सभी कॉपन नाउन के अंतरगत आएगे, तो यह आपको कॉपन नाउन समझ में आया होगा, ठिक, तो यह कॉपन नाउन के अंतरगत, इतनी चीजें रखी जाती हैं, अब एक चीज़ आपको और मैं बताओं, अभी तो यहाँ पर हम लोग क्या कर है केवल केवल इसका part पढ़ रहे हैं इसके definition पढ़ रहे हैं common on हुता क्या इसके बारें पढ़ रहे है लेकिन जो exam में पूछा जाएगा आप part कोंप्टिसन इक्जाम में जो आप से question पूछा जाएगा वह इस तरीके तरीका लेकर हम चल रहे हैं और आपको अच्छी तरीके से समझ में आए कोशिस से यही है ठीक थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन अच्छी तरीके से पढ़ने की कोशिस करेंगे चलिए तो यह आपको common noun समझ में आया होगा ठीक हाँ एक चीज़ और है एक चीज़ और है जैसे आपसे बोला जाए newspaper तो newspaper क्या है वो भी common noun के अंतरगत आएगा कैसे अगर newspaper का नाम ले लिया जाए क्या दैनिक ज्यागरण तो वो proper noun के अंतरगत आजाएगा क्या है वो proper noun के अंतरगत आजाएगा हिंदुस्तान बोल दिया जाए तो proper noun के अंतरगत आएगा और लेकिन केवल और केवल उन सब के लिए एक word यूज क्या होता है newspaper तो जो newspaper word है वो क्या है आपका जो newspaper word है क्या है वो आपका common noun के अंतरगत आएगा क्योंकि सभी newspaper के लिए एकीवर्ड यूज किया जाता है नियूजर पेपर ठीक तो ये बात समझ में आ गई होगी चलिए तो अब इसको इरेज कर दें हैं ऐसी बहुत सारी चीजी हैं वहाँ पर कुछ अपने से भी आप लोग सोच सकते हैं हाँ एक चीज और बता दूँ मैं समझा देते हैं थोड़ा सा इसको इरेज कर रहे हैं आप लोग नोट से बना रहे होंगे तो इसको अच्छी तरीके से लिख लेंगे तो पूरे जीवन भरा आपको काम देगा फिक आप अपने जूनियर्स को भी इसको सिखा सकते हैं चलिए हम थोड़ा सा इक्जामपल और देख लेते हैं जैसे यहां लिखा जाए दगंगा इस अब प्रापर नाउन क्या है गंगा क्या है प्रापर नाउन है फिक गंगा प्रापर नाउन है ब्र रिवर्ड बट्रिवर्स आर डिवर्स क्या है। कामडल नाउन बास समझें आ रही है। गंगा क्या है। गंगा प्रापर नाउन है देखें नदी का नाम आ गया गंगा। ठीक वह प्रापर नाउन है। लेकिन जो रिवर वर्ड है ठीक यह जो रिवर वर्ड है यह क्या कर रहा है यह सभी नदियों को इंडिकेट करेगा चाहे वो यमना आए चाहे गंगा आए नर्मदा कावेरी कृष्णा गोदावरी ब्राम्मकुत्र तमाम तरीके की नदियां है उन सब के लिए एक ही वर्ड यूज किया जाएगा रिवर ठीक तो यदि नदियों का नाम आ जाएगा तो वहां पर क्या करेंगे गंगा प्रापर नाउन और केवल रिवर अकेले देगा तो क्या हो जाएगा कॉमन नाउन ठीक तो यह चीज समझ में आई चलिए ऐसे एक और बात हैं जैसे लिखा जाए क्या यह दा रामायन क्या लिखा जाएं दा रामायन तो क्या हो जाएगा रामायन इस आप रामायन क्या है प्रापर नाउन बट बट बुक इस जय डें कोमन नाउन भाद समझ में आ रही रामायण क्या है प्रापर नाउन है लेकिन जो बुक है वो क्या हो जाएगा जो बुक है वो क्या है जो बुक वर्ड है यह सभी के लिए आएगा वो चाहे वो चाहे क्या हो वो चाहे रामायण हो महाभारत हो है ना कुमार संभवम हो कोई भी बुक हो सबके लिए एक वर्ड यूश किया जाएगा क्या बुक सबके लिए क्या यूश किया जाएगा बुक बास समझ में आ गई होगी ठीक तो इस तरीके से आपका कॉमन नाउन क्या होगा समाप्त हुआ ठीक और इसको आप अच्छे से अपने से भी समझने का प्रयाज कीजिएगा इसको एरेज कर रहे हैं अब हम इसका अगला देखेंगे क्या क्लेक्टिव नाउन के बारे में ठीक इसका हम अगला पार्ट देखेंगे क्या क्लेक्टिव नाउन चले देखते हैं तीसरा नंबर है आपका क्लेक्टिव नाउन ठीक तो क्या है क्लेक्टिव नाउन को क्या बोला जाता है समूह वाचक संध्या ठीक क्लेक्टिव नाउन क्या है समूह वाचक संध्या इसको बोला जाता है तो यहाँ पर क्या है इसकी जो डिफिनीशन है वो क्या है लिख देते हैं आ क्लेक्टिव नाउन क्या है आ क्लेक्टिव नाउन is the इस दा आ नंबर आफ क्या है आ क्लेक्टिव नाउन आ क्लेक्टिव नाउन इस दा नंबर आफ आ क्लेक्टिव नाउन इस दा नेम आफ ऐसे होना चाहिए था ठीक आ क्लेक्टिव नाउन इस दा नेम आफ आ आना फिर से आ क्लेक्टिव नाउन इस दा नेम आफ आ आ नंबर क्या है आ नंबर आफ परसंग और परसंग और थिंग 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 से इसका क्या मतलब है कहने का मतलब है कलेक्टिव नाउन क्या है कलेक्टिव नाउन नाम है आफ नंबर आप परसंग मतलब वस्त्वों की या व्यक्तियों के समू को जो क्या करता है मतलब जिसको केवल एक मानता है मतलब एक वर गया समू में रखता है ठीक कहने का मतलब केवल और केवल क्या करता है समू का बोध कराए क्या परसंग के समू का जो बोध कराए उसे क्या कहा जाता है ठीक और इसका दूसरा तरीका क्या हो सकता है इसका दूसरा तरीका यह हो सकता है इसकी डिफिनिशन का यह छोड़ा सा तरीका ठीक वह छोड़ा तरीका क्या हो सकता है उसको भी आप जान लीजिए देखिए इसको तो आप रखेंगे रखेंगे दूसरे तरीका क्या हो सकता है उसको समझिए बिल्कुल आसान सी डिफिनिस हैं कलेक्टिव नाउन इज दा नेम आफ नेम आफ ग्रूप क्या है नेम आफ ग्रूप और कलेक्टिशन ठीक और क्या है कलेक्टिशन आफ थिंग आफ थिंग और थिंग और थिंग और परसंस और दिखें क्या है कलेक्टिव नाउन इज दा नेम आफ ग्रूप और ए कलेक्शन आफ ग्रूप से थिंग और परसंस अ आफ दा यह आफ दा सेम काइंड आप दा सेम काइंड है आप दा सेम काइंड क्या है टेकन टूगेदर बात समझ में आ रही है आप देखिए यहाँ पर क्या है आपको दो तरीके से चीजे आपको वही कही गई है क्या है क्या है इसके ब्यक्तियों के या वस्तूओं की संख्याओं का उनकी नंबर का उनके समू का जिस जो क्या होता है मतलब एक के रूप में माना जाता है केवल एक समू के रूप में माना जाए और दूसरा क्या है क्या है आफ ग्रूप कर दिजिए तो क्या है अ कलेक्टिव नाउन मतलब एक क्या है इसका भी मतलब क्या है क्या है समू हों अप भी समू का नाम हो उसे क्या कहा जाता है कलेक्टिव नाउन कहा जाता है अब देखिए जैसे यहां पर क्या है उसके लिए देखते हैं इसको इरेज करदें आप लोग डिफिनिशन को अच्छे तरीके से लिख लीजिएगा दो दो डिफिनिशन हैं अब इसके बाद करें की पहचान कैसे करेंगे वह सबसे जडादा ज़रूरी है देखना कर में आपको बता रहा है कुछ वर्ड के बारे में चर्चा कर रहा हूं उसको आप लोग समझने का प्रयास किजिएगा चलिए देखते हैं तो वहां पर जो आपका है वो है class ये भी क्या करता है समू को दर साथा है वर्ग कच्छा ठीक टीम टीम भी क्या है कम से कम छे साथ लोगों का चार लोगों का दो लोगों का शमू होता है तभी टीम बनती है है ना और एक class कब बनता है जब वहां पर विद्यार्शियों का समू हो या लोगों का वर्ग हो अभी class आप परसन बताया था ना उसके बारे में यहां पर चर्चा की जा रही है अब उसके बाद आपका इसमें आ जाएगा क्या है और बैंड बैंड मतलब क्या होता है बांड मीज्ऑ क्या होता है डल मय वर्ड़ मीनिंग भी बता रहा हूँ जहां प्राब्लम होकि आप वा इन दिकेट कर लीजिएगा फिर प्राउड में से क्या होता है भीड फैमिली में से परिवार फिर आपका है गैंग में से भी क्या होता है समू होता है फिर उसके बाद आर्मी आर्मी मतलब से ना ठीक आर्मी भी आपका है यहां पर फिर उसके बाद मॉब मींस क्या होता है मॉब मींस भी भीड होता है लेकिन मॉब मींस यहां पर उत्तेजित भीड करेंगे है ना मॉब मींस क्या करेंगे उत्तेजित भीड करेंगे फिर फ्लॉक फ्लॉक मींस क्या होता तता है जुनड जो पच्चियों का जुंड होता है उसके बारे में बातची जा रही है पिर उसके बादा citizen bench बंच मिफ certificates क्या होता है ग Utaf98 पिर बसके बादें पर आपका गुरूप उपशे का इसका मतलब भी समू होता है ठीक फिर उसके बाद क्या है कमेटी क्या है कि क्या है कमेटी अब कमेटी में क्या है डबली रहेगा इस तरीके से यह जो वर्ड है यह किस रूप में यूज़ किया जाते हैं कलेक्टिव नाउन के रूप में आते हैं जब आपसे दिया जाए तो वहाँ पर आपसे कलेक्टिव नाउन पूंच लिया जाएगा ठीक जैसे एक वर्ड और ले लेते हैं ट्रूप ट्रूप मिनस भी होता है समूँ ट्रूप मतलब भी होता है समूँ लेकिन किसका समूँ बंदरों का समूँ जैसे यहाँ पर बोल दिया जाए आपसे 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 मतलब बंदरों का समूँ क्या बोल दिया जाए बंदरों का समूँ तब क्या हो जाएगा यह भी आपका क्या है कलेक्टिव नाउन के अंतर गत्य आएगा ठीक इस तरीके से यह सभी चीजे क्या है यह सभी चीजे यहां पर आपका कलेक्टिव नाउन को इंडिकेड करेगा ठीक फिर तो बाक्य उसके बाद जो आपको सेंटेंस में दिया रहेगा जैसे दिया है आपका क्या तो स्वार में क्या है स्वार में वो मदमक्यों को दरसाएगा ठिक वो मदमक्यों के समु को दरसा आता है पिजसे आकउम superheroes बनानाज मतलब केला का जो गुच्छा होता है उसके लिए a common बाता है है ना conciet यम्ब पर भी वो केले के संवू को दरस आ रहा है आएसे यिसा सोल ये क्या है जों उल मजली के संवू को दरस yet इस तरीके से जो आपके वर्डघ आएंगे फो कलेक्टीन को इंडिकेड करते हैं वो क्या करते हैं समझ में आ गई होगी चलिए अब इसके बाद हम बात करते हैं क्या इतना आपको समझने होगा क segưỡ्व समझने आ गया होगा अब उसके बाद क्या है वारे में चर्चा कर लेते हैं इसके बारे में हटाम के बारे में भी हम सका करेंगे इसको आप लोग अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे तो चीजी ज्यादा समझ में आएंगी कुछ अपने से भी मेहनत करेंगे यहां से तो पूरी कोशिस की ही जा रही है कुछ आप लोगों की भी क्या है जिम्मेदारी बनती है कि चीजों को कम्प्लीट करें अब इसके बाद क्या है चौथा नंबर आता है आपका कि मैटेरियल ना हूं कि क्या है कि मैटेरियल ना हूं थिक मतलब पदार्थ वाचक संग्या क्या है इतना आपको कलेक्टिव ना हूं तक अच्छे समझ में आया होगा चलिए अब मैटेरियल ना हूं क्या होता है उसके बारे में भी जाल लेते हैं क्या हुआ क्या हूं है चे ले तो माटेरियल लॉन में आपका जो है। मैटेरियल लॉन क्या है वह देखे इसकी डंसान इंय क्या है । इस मृटेरियल लॉन क्या है और भी कई डे नेम आफ इस दा नेम आफ वो सब्तेंस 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 सब्स्टेंस होता है यह सब्तेंस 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 यह ऐसे कर देते हैं तो ज्यादा असानी हो जाए ठीक है ना है अम अटेरियल नाउडिस दा नेम आफ दा नेम आफ दा नेम आफ दा अमाटर नेम आप दा मैटर या सफ टैंस इसको वी वो सकते हैं आफ वीचे आफ भीचे थिंस आरे थिंस आरे मेड बात समझ में आ रही है थिंस आफ मेड मतलब पदार्थ वाचिक संग्या क्या है नाम है किसका आप दा सेस्टेंस या मैटर का तत्वों का आफ विच जिससे लिच के तिंस का है अरे मेर्ड मतलब वस्तिये बनाई है ज्यस्टे वस्तिये बनाई अगर हम समझने का प्रयास करें तो कैसे हो जाएगा वो जानी है कैसे वो जानी है ठीक जैसे नेम आफ क्या है मटेडियल में ऐसे आगर फस्ट नमबर करके हम कर लें तो क्या हो जाएगा समझने का प्रियाश किजिए तो हो जाएगा घोल्ड सिल्वर औरन है ना सिल्वर और ठीक इस तरीके से बहुत सारे यहां पर क्या है आपके किसे कर देंगे यह आ जाएंगे ठीक फिर उसके बाद आपका अगला नंबर है वह क्या है तींसर देट इज ड़यरी लिक्विड मतलब वे टींसर वह है थेंसर ड़ट और और इन लिक्विड ऊसरा मतलब जो क्या है जैसे अब गर्वरंप में है त्यक्या है जैसे इसमें आपका क्या हो जाएगा ओयल है ना ओयल वाटर है ना ओयल है वाटर है है ना डीजल है क्या है इस तरीके से आपका जो है यह क्या है यह क्या है यह लिकिट फाम में होती है वो भी और अगला नंबर है वह आपका है मैटेरियल मैटेरियल्स फ्रॉम क्या है मैटेरियल्स फ्रॉम मैटेरियल्स फ्रॉम विस्टिंग्स आर मेड है ना वीज वाड़कि तिंग्स अरे मेड मतलब वस्तुएं ऐसे पदार्थ जनसे वस्तुएं बनाई जाती हैं ऐसे पदार्थ जिनसे वस्तुएं बनाई जाती है जैसे क्या है आपका यहीं लिखेते हैं सिमेंट है क्या है सिमेंट है है ना उड़ है क्या है उड़ है सिल्क है सिल्क है और फूल है एटीसी इसेक्टरा अब यहां पर एक बात समझने की क्या है उसको जानिये पहले हैं एक तो पहली बात मैटेरियल का नाम है गोल्ड सिल्वर कहने का मतलब जितनी भी धात हुए है ठीक है ना जितनी भी धात हुए है वो क्या है उसके मैटेरियल नाम है moms उत्यास है इसे अमैटेरियल इन रहते हैं जिसे मैटेरियल जिंसे वस्तेय बनाती जाती सेमेंट वुड सिल्क वूल है ना जैसे अगर आप से बोला जाए चेयर तो चेयर क्या हो जाएगी कि चेयर तो हो जाएगी कामन नाउन अलेकिन वुड बोला जाएगा तो मैटेरियल नाउन क्योंकि लकड़ी से कुरसी बनी है ब्समझ में आ इस तरीके से जो farm होगा वो क्या होगा material noun की अंतरगत आएगा वो क्या होगा material noun की अंतरगत आएगा ठीक इस तरीके से आपका क्या है अब यहाँ पर क्या है जिसे cement की बात की जाती है तो cement से क्या बनता है घर बनता है house तो house क्या है common noun है लेकिन cement क्या हो जाएगा material noun हो जाएगा ठीक तो यह आपको material noun और common noun है समझ में आ गया होगा material noun और common noun आपको समझ में आ गया होगा चलिए अब आज ही हम देख लेते हैं क्या abstract noun के बारे में भी चर्चा कर लेते हैं क्या है abstract noun भी देख लेते हैं कर आपको इसी noun से ही competition level का जो question बनता है आपकी exam में competition level का जो question बनता है उसे के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे main target तो वही है लेकिन यह basic चीज़े हैं इसको जान लेना सबसे ज़्यादा जरूरी है तब चीज़े वहां से समझ में आ जाएंगी पर जायएं नाऌन हाझ य समय है एक बात और आती है countable noun और uncountable noun की तो उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे लेकिन अभी यहाँ पर हम क्या करेंगे abstract noun के बारे में चर्चा करेंगे ठीक क्या करेंगे abstract noun मतलब भावाचा के संग्या ठीक क्या है भावाचा संग्या के बारे में चर्चा होगी देख लेते हैं abstract noun भी चलिए abstract noun देखते हैं क्या है अश्ट्रेक्ट नाउन मतलब भावाचक संग्या फिक क्या है भावाचक संग्या इसको तो आप लोग सभी लोग जानते हैं कि अश्ट्रेक्ट नाउन में क्या आता है इसका क्या हो जाएगा इसकी डिफिनिशन सीदे सीदे आप क्या लिश सकते हैं अश्ट्रेक्ट अश्ट्रेक्ट नाउन इसे दा नेम आफ सम क्या हो जाएगा सम फिलिंग क्या है फिलिंग क्या है फिलिंग क्वालिटी और क्वालिटी एक्शन भी मतलब अवस्थां फिलिंग क्या है फिलिंग क्वालिटी एक्शन और स्टेट का क्या होता है नाम होता है बस समझ में आ रही है फिलिंग क्या होता है अब्यां अफ्क्रिक्टर ऐसे लिविए एनम स्ट्रेक्टर नाओं स्टेटर यसे लिवें एध्यवट्य boca नंवे TIM में फेल्ट वल्ली कैन बी फेल्ट मतलब केवल महसूस किया जा सकता है केवल महसूस किया जा सकता है इट क्या हो जाएगा इट इट कैन नाट इट कैन नाट भी सीन और टच टच ठीक मतलब यह ना तो क्या होता है सुना जा सकता है ना तो देखा जा सकता है ना तो इसको सुना जा सकता है स्वारी चुआ जा सकता है बास समझ में आ रही है अफ्ट्रेक्ट नाउन क्या है अवस्था का नाम होता है अवस्था का नाम होता है मतलब भाव आचे संग्या को केबल महसूस किया जा सकता है भाव आचे संग्या को क्या किया जा सकता है केबल महसूस किया जा सकता है मतलब यहां क्या है ना तो देखा जा सकता है और ना तो छुआ जा सकता है क्योंकि इसमें क्या होता है ना तो इसमें weight होता है ना तो इसकी size होती है ना तो इसमें shape होता है कुछ नहीं होता है ठीक only क्या हो सकता है ये field किया जा सकता है क्यों महसूस किया जा सकता है बास समझ में आई तो यहां पर कुछ word आप देख लेंगे ठीक यहां पर हम कुछ words की बात कर लेते हैं कौन-कौन से आते हैं जैसे कुछ word हम लोग देख लेते हैं देखे एक बात है इसको हम पहले erase करेंगे इसको आप लोग अच्छे से complete करेंगे copy में अपने लिख लेंगे Erase कर रहे हैं तो यहां पर थोड़ा point करके हम लेते हैं तो जादा वहतर होगा point करके लिखेंगे अगर आप notes बना रहे हैं तो जादा वहतर होगा उस तरीका से लिखना आप चलिए तो वहां पर आपको ज़्यादा आसानी भी हो जाएगी लिखने में और समझने में भी आसानी हो जाएगी और आपको लिखने में भी आसानी रहेगी इसमें क्या है आपका वह देखें देखें नेम आफ नेम आफ मेरिट्स और मेरिट्स और दिमेरिट्स यह आएगा इसका क्या मतलब है मतलब आपके घूड या दोस जैसे क्लिवर्नेस काइंडनेस है न यह सब ऑनेस्टी विजिडम यह सभी इसमें आपके आएगे बास समझ में आ आ रहे हैं यह सभी चीजे इसमें आएंगी जैसे लिख देते हैं दो चार वर्ड ऑनेस्टी विजिडम ठीक ऑनिष्टी विजिडम क्या है क्लिवर्नेस है न इस सक्ट्रा कर देते हैं इस तरीके से यहाँ पर आपके वर्ड आ जाएंगे पावर्टी भी यह गरीबी भी नई पावर्टी दूसरे में आएगा कंडिशन में आएगा ठीक् क्या है नेम आफ ऐसे कर देंगे नेम आफ कंडिशन से और क्या कर देंगे इस तेट या अवस्था इसमें आपका क्या जाएगा जैसे चाइल्ड हुड है ना चाइल्ड हुड है मतलब क्या है बच्पना ठीक है ना पौरिटी गड़ीबी तर रहें पौर्टी रघए नतलब घड़ीबी हैं फीर है उसके बाथ क्या है फ्रीड आजादी किसने कर देंगे अब हर आपको मिल जाएंगी ठीक यहाप यहाँ आपको मिल जाएंगी फिर उसके बाद अगला दूरा आपका आता है ने माफ पिलिए कि यह है ने माफ उर्वन नाउं शारrou कि इने माफॉर्ः नाउन क्या होता है अब ऴर्वन नाउन का कहने का मतलब यह है आपका कि वहां पर सीदे सीदे आपको वर्व लो जो है, वह जब noun के रूप में यूज़ करने लगते हैं तो वह क्या होता है ?? वह आपका अश्ट्रेक्ट noun के अंतरगत आएगा sentence जैसे walking होता है , walking बोलते है ना लोग सुबा की ona walking पर गए छाइए है तो वह है टहलना है क्रिया के रूप में है आएगा क्या है आएगा क्रिवीज़ में हैं लेकिन वो क्या है 5 फिर आगे जैसे रुटह से आजाए यहां पर क्या आपका flying मतला वर्ब के रूप में ना करके यह क्या आएंगे जब noun के रूप में यूज़ किये जाएंगे जब हम book पढ़ाते हैं वहाँ पर तो यह चीज इंडिकेड किया जाता है वहाँ पर तो यह चीज़े आपको वहाँ पर भी समझ में आएंगे फिर उसके बाद फिर उसके बाद यहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़े हैं उसको क्या गड़ते हैं हम वह इसे ही बता दे रहे हैं जैसे subjects के नेम क्या है subject मतलब एक तरीके से कहें subject या भासा ठीक भासा जब हम बोल देते हैं जैसे Hindi, English, French कि यह सब भी क्या है आपका там M अक्टरwhend G Observations मतलब जितनी वी भासाये हैं यह याद रखिएगा जितनी वी भासाये हैं वह क्या होगी अफ्टनुन के अंतरगत जाएंगी ठीक फिर उसके बाद जितनी भी टीसीज हैं जितनी भी Decies मतलब बिमारियां हैं, जितनी भी diseases हैं, वो सब कहां जाएंगी, बताएं, वो सब भी abstract noun के अंदर गत रहेंगे, जैसे cancer, diabetes, dysentery, है ना, ये सबी बिमारियां भी क्या हैं, कहां जाएंगी, abstract noun के अंदर गत ही रहेंगी, फिर उसके बाद, जितने भी आपके science हैं, जिसे physics, chemistry, biology, ये सब क्या हैं, मतलब जितने एक तरीके से कहें, जितने subjects हैं, mathematics, ये सबी किसमे हैं, आपके abstract noun के ही अंतर गत आते हैं, वो सबी क्या हैं, abstract noun के अंतर गत ही आएंगे, तो इतना आपको समझ में आ गया होगा, इतनी ची में के से आपका क्या हुआ, noun के parts, noun के parts complete हुए, और अब हम अगले वीडियो में आपसे, अभी noun पर ही हम रहेंगे, क्योंकि अभी noun कम से कम आपका 3-4 दिन चलने वाला है, पूरा हम competition level ही लेकर चलेंगे, ठीक, तो अगले वीडियो में हम आपसे मिलेंगे, noun के, और other rules के एक basic तरीका था, हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक, आप लोग इसको क्या करेंगे, complete करेंगे, ठीक, यदि आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो आप क्या करेंगे, like और share जरूर करेंगे, ठीक, तो हम मिलते हैं अगले वीडियो में